टॉप फाइब डॉक्टर डूम भेरियंट्स जिनको अकेला हाराना किसी भी सूपर हीरो के लिए not a matter of joke तो हेलो दोस्तो असलानी एक्स की एक और नए वीडियो में आप लोगा स्वागत है अब जबकि बहुत ही जल्द हमें डॉक्टर डूम MCU में देखने के मिलेगा तो उसके बारे में हम जितना जानेंगे मूवी देखने के वाक्त हम उसके बारे मूत नहीं अच्छे से फिल कर पाएंगे तो इसलिए आज हम बात करेंगे डॉक्टर डूम की टॉप फाइब भीरियन्स के उपर एंड जानेंगे उनकी ओरिजिन, पावर्स एंड कॉमिक मून की क्या फीड्स रहा चुका है तो इसलिए वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो वीडियो के इन तक जरूर देखना और वीडियो के एक लाइक करके प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर देना तो बिना किसी देरी के लेट्स बिगन दे वीडियो जैसे कि हम इसका नाम से ही जान सकते है डूम 2099 बिलोंग्स करता है मार्वेल की 2099 आर्थ से 2099 मार्वेल की मेन उनिवर्स से सोव सल फ्यूचर से है जिसके चलते इस उनिवर्स की हार एक चीज़ बहुत ही ज़दा एडवांच्ट है बाकि ज़दा एडवेल पाकि उनिवर्स से बहुत ही ज़दा पाउफूल है Power Cosmic Dr. Doom Power Cosmic Doom जिसके पास Cosmic Powers है और इसे के चलते उसे Power Cosmic भी कहा जाता है ये बला Doom सबसे Powerful Variants में सा आता है इसका First Appearance हमें देखने के मिला था Marvel Comic की Fantastic Four Issue 60 में जहां वो Silver Surfer की Powers को Absorb करे लेता है और उसकी खुद के Powers के साथ साथ वो Powers भी आ जाता है जो Silver Surfer के पास था और इसे के चलते उसके पास Super Speed More Than Lights जिसके थुरूए Space में कहीवी Travel कर सकता है इसके अलबा Matter Manipulation, Energy Create and Blast कर सकता है Dr. Doomsday तो दोस्तों ये Dr. Doom Amul Gum Universe से है Amul Gum Universe Create हो था जब Marvel and DC Comic की Crossover हो था जहां Marvel and DC की Characters आपस में Combine हो गई थी और इसलिए अगर बात की जाए इस Universe की Dr. Doom की ये Dr. Doom Combine है Dr. Doom and DC की Doomsday से जिसके चलते इसके पास Dr. Doom की Powers के साथ साथ Doomsday की Powers भी है और Doomsday एक तरह से Undestructible है इसलिए No.3 पर है End of Time Doom ये Dr. Doom मुझे personally बहुत ही ज्यादा पसंद है और इसका Powers की जानका आपको पता चल जाएगा कि ये वाला Dr. Doom No.2 पोजिशन की डिजब करता है तो basically Dr. Doom की ये वाला भार्षन बिलॉंग्स करता है आज 4412 से लेकिन इस Universe के आंदर होता कुछ ऐसा है कि इस Universe की लोग की काफी ज्यादा पारफुल हो जाता है और अपने भाई Thor को तकलिप देने के लिए आर्थ की सारे population को मार देता है लेकिन बाद में हमें पता चलता है पूरी Humanity खतम होने के बाद भी Dr. Doom जिंदा बज जाता है और इसके बाद Dr. Doom स्टर ब्रैंड और आरोन फिश्ट को खुद के अंदर कॉम्बाइन कर लेता है और उसके बाद Spirit of Vengeance और Eye of Agamotto भी हासिल कर लेता है जिसके बाद ओ एक God से भी ज्यादा पारफुल बन जता है और एंड में थौर के पास एक ही टाइम पर फिनिक्स फोस और ओर इन फोस रहते हुए भी दूम की इस भीरिंट को हरने में थौर को सौसलों से भी ज्यादा टाइम लग गया था लेकिन एंड आफ टाइम डॉक्टर डूम की एवला भरसन इतना दाद पारफुल होने के बाद भी सबसे पारफुल नहीं है और इसके लबा डॉक्टर डूम की एक और फिरिंट है जो पूरो मल्टिवर्स में नंबर वान पे आता है God Imperate Doom टो डॉक्टर डूम की एवला भरसन सबसे पारफुल भरसन है जो इनकर्सन के टाइम बियोंडर्स की पावर्स को एबजब करके अपना खुद का वर्ल्ड क्रेट किया था दी बेटल वर्ल्ड God Imperate Doom की पावर्स की बात करे तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो ओ नहीं कर सकता अब अगर बात करें इसकी कॉमिक में फिर्स की तो इस टोपिक को में इस वीडियो में एक्स्प्लेन करके रखा हूँ अगर नहीं देखे तो अभी जाके दिख लो लिंक उपर आए बटन पर या कॉमेंट सेक्शन पर मिल जाएगा तो दोस्तो यही थी डॉक्टर डूम की टॉप फाइब मोस्ट पावर्फुल फर्सन्स तो आपको वीडियो क्यासा लगा कॉमेंट में ज़रू बताना और वीडियो को एक लाइक करके प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं अगले वीडियो में सी यू सून